नहीं रही महरानी एक युक का हुआ अन्त जाने कितनी ताकत्वरती बिटेइन की क्वीen ईलिजा बेथ देद्य करीब 70 अग राच करने वाली क्वीन ईलिजा बेथ देद्य अब इस दुनिया में नहीं रही उन्होंने 96 साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया उनके निधन के बाद पूरे ब्रिटेन में शोक की लहर दौर पड़ी है उनके निधन पर दुनिया भर में शोक की लहर चाई हुई है महरानी का नाम दुनिया की महान शक्सियतों में शुमार था एलिजा बेथ ने इस साल सिंगासन पर अपने 70 साल पूरे किये थे इस तरह से दुनिया में दूसरा सबसे लंबा शासन करने का रिकॉर्ड एलिजा बेथ के नाम पर है वो साल 1952 में बृटेन की महरानी बनी थी और 16 महिने बाद जून 1953 में उनकी ताज पोशी की गई थी बृटेन की महरानी का जन 21 अपरल 1956 को बृटेन के राज परिवार में हुआ था जादा तर लोग बृटेन की महरानी को क्वीन ऐलिजा बेथ के नाम से जानते हैं जबकि उनका पूरा नाम एलिजाबेद अलेक्जेंडरिया मेरी है क्या आप जानते हैं? वो सिर्फ बृतेन की ही नहीं 14 अन्य आज़ाद देशों की भी क्वीन थी वो देश जो बृतेन का हिस्सा थे बृतेन की महरानी युनाइटेड किंग्डम के अलावा कैनेडा, आस्ट्रेलिया, न्यूजिलेंड की भी रानी थी साथ ही साथ वो बारा देश जो उनकी रानी बनने के बाद आजाद हुए वो उनकी भी रानी थी इतना ही नहीं वो कॉमन वेल्थ देशों की हैड भी थी जिसमें भारत भी शामिल है तो आप समझ सकते हैं कि वो केवल ब्रिटेन की ही नहीं बल्खी दुनिया के बहुत से देशों की रानी रही एलिजाबेथ ने 1956 से सत्तर के दौरान बीज से जादा देशों को ब्रिटिश उपनिवेश से स्वतंत्र करा दिया था एलिजाबेथ 1951 में खाड़ी युद्ध की जीत पर अमेरिकी संसत के सेयुक्त सत्र को संबोधित करने वाली पहली अंग्रेज शासक थी एलिजाबेथ को हैड आफ स्टेट यानी राज प्रमुक की उपाध ही दी गई थी जिसके कारण महरानी को दिन भर की सरकारी गतिवीडियों और राजनितिक हालातों की जानकारी दी जाती थी इतना ही नहीं महत्वपूर्ण बैठकों में जो भी चर्चा होती थी उसके अधिकारिक दस्तावेजों में महरानी के हस्ताक्षर जरूरी होते थी इसके अलावा पीम के साथ सिक्रेट मीटिंग भी करती थी ब्रिटेन के प्रधार मंतरी और महरानी की मुलाकात का समय फिक्स होता था ब्रिटेन के प्रधार मंतरी को आमतोर पर हर बुधवार को महरानी से मिलने की इजाज़त होती थी उन्हें महरानी से मिलकर सरकारे कामकाज और हालातों का ब्योरा देना होता था ब्रिटेन की संसत में जब भी कोई कानून बनता है तो उस पर शाही मोहर लगानी ज़रूरी होती है कानून बनने के बाद महरानी की अनुमती के लिए बखिंगम पैलेस में ही अंतिम स्विक्रिती मिलती है तब ही उसे लागू किया जा सकता है जब भी बिटिश संसद में साल के नए सत्र की शुरुवात होती है तो उद्घाटन महरानी ही गरती आई है आपको जानकर हैरानी होगी कि महरानी सविधान से उपर है और उनको किसी भी तरह के कानून का पालन करने की कोई ज़रत नहीं पड़ती थी महरानी को दुनिया में किसी भी देश में जाने के लिए पासपोर्ट की ज़रत नहीं पड़ती थी महरानी की ताकत का बस एक छोटा सा नमूना ये है कि महरानी के पास किसे भी युद्ध को शुरू करने और खत्म कर सकने की पावर थी इंग्लेंड की महरानी वहां की संसत से बिना पूछे युद्ध का एलान कर सकती थी वहीं बिटेन की संसद अगर कुछ करना चाहे तो पहले उसे महरानी से इसके लिए इजाज़त लेनी होती थी साथ ही हम आपको ये भी बता दे कि बिटेन की संसद में ऐसे किसी विशे में बहस नहीं हो सकती है जो राज़ शाही के खिलाफ हो या फिर उनकी ताकत को कम करना चाहे इस खबर में फिलहा लिता ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ